पर कह रहा हूं अपने कमपनी मालिकों से कि आप लोग लीज उस बच्चे का मदद करिए क्योंकि हम सबका बच्चा है वो गाना गाने से वो बच्चा नहीं बच्चेगा हमें उसका मदद करना पड़ेगा कि गाना गा रहे हैं इसका पैसा हम सारा यूटूब से जो आएगा पैसा हम उस बच्चे के मदद के लिए देंगे जी नहीं कि हमारे शुरुआत में आप लोगों ने इतना मदद तो नहीं किया तहले कि आज हर आदमी उस मदद के तरफ जा रहा है यह बड़ी अच्छी बात है और कुछ मदद हो सके सबसके हां आथ हम के सारी लिया दू सबके गोर चोके गोर लगत दनी है आज बड़ी दूख के सांथ लाए वेल बनी हम और इसे जे काफी दिन से आज थोड़ा सा छुटी मिला ला हमके शोटिंग से क्योंकि संडे के जी गिया कौनों कामना होला है हैदराबाद में शोटी रहला बस यांस खाती हम आईल बनी कि जितना से जितना हो सकर वह सब मदद करी हो बच्चा के ताकि यो बच्चा जल्दी से ठीक हो कि हमने के बीच में खेलल सुरू कर दे और हम एक हाती लाए बाइल बनी कि हम जितना कंपणी के गाना दी ही ले अदेतानी सबसे रिक्वेस्ट यह बाद कि रहो लोग इन हमार प सके ऐसे जे एक बात के खुशी भी वह हमके कि जो आज तक ले कलकार बंदु से आज तक ले के हो मदद ना करता ला कौनों भी आपता में के हो कही ना जाता ला लेकि आज अपना कलकारन पर गर्व होता हमके कलकारन पर खुशी भी होता कि हर कलकार आज कुछ कलकार हर कलकार तो निखान जा पाओ लेकि जे भी फिरी बा जे बिहार में बा हम हूँ रहती तो हम हूँ जेती लेकि हमारे टीम से जितना भी हो सकता हम मदद करावे के कोशिस कराता नहीं मदद करात भी बाने लेकि हम चाहता नहीं कि हमारे कंपणी नहीं तो 25 से 30 कंपणी बा वो कंपणी स request करतानी कि आप हमें गाना का पैसा देजिये मत देजिये लेकि उस बच्चे का मदद करिये ताकि हमारे घर का बच्चा है हमारे बिहार का बच्चा है और हमारा धाई तो बनता है हमारे भजपुरी समाज का बच्चा है तो हमारा धाई तो अपने जो भाई हैं उनको भी धीर सारसुक कामना देना चाहता हूं को इस मोहिम को चलाए वो और इस हद तक लेकर गए कि आज सब लोग मदद कर रहे हैं उस मीडिया कर परभारी मेडिया के जितने भी परभारी हैं जो लोग इसे जागरुकता को फैलाए हैं मैं उनका सुकर यादा करना चाहता हूं कि आपने एक ऐसा मुझम छेड़ा कि हम तक बाते पहुंची बहुत सारे ऐसे लोगों तक बाते पहुंची और उस बच्चे का मदद हो रहा है और मैं फिर से एक बार कह रहा हूं अपने कंपनी मालिकों से कि आप लोग लीज उस बच्चे का मदद करिए क्योंकि हम सब का बच्चा है वो आयांस का जो अंस है हमारे सब के अंदर है और मैं अपने भाईयों से कहना चाहता हूं जो हमारे संगीत से जुड़ा है कि आप कुछ जैसे वे कि आप गाना गार हैं गाना गाने से वो बच्चा नहीं बच्चेगा हमें उसका मदद करना पड़ेगा कि गाना गा रहे हैं इसका पैसा हम सारा यूटूब से जो आएगा उ पैसा हम ऊस बच्चे के मदद के लिए देंगे जी नहीं उस अब 6 महिना यूटूब के बाद पैसा आई ता निवता क्याटा वाला कामबा कि नेवता के आटा आई तो पूरी पाकी तो लिहित लुखाई तो छे महीना तक बच्चा वेट नहीं करेगा क्योंकि उसकी बिमारी बहुत भैंकर भैवाना है बहुत हलकी नहीं है कि उच्छे महीना बरदास कर पाएगा तो आप वो गाना ना गा के आप कोई गित गाई है देभी गित गाई है चठ गाई है जो भी गाई है गा के आप कंपनी को बेज कर और उस पेमेट को डोनेट कर दीजे उस बच्चे के लिए उस बच्चे का हेल्फ हो जाएगा तो तुरंत हेल्फ की जरूरत है हमें गाना गा के छे महीना वेट तो कोई नहीं कर कि ये घड़ी जो है हम सब को एक जूट होके और बड़ी खुसी हो रही है कलकार बंदों से मुझे बहुत सच में बहुत खुसी हो रही है कि हमारे सुरुआत में आप लोगों ने इतना मदद तो नहीं किया तहले कि आज हर आदमी उस मदद के तरफ जा रहा है ये बड़ी अ बनता भी है जनता के असरवाद और प्यार से और उसी जनता में से वो एक बच्चा है हमारा कि उसके माबापने भी हमें कभी प्यार दिया है देते हैं तो हमारा भी दवित बनता है कि उसकी दुख और सुक में साथ रहे हम तो इसलिए मैं चाहता हूँ कलकार बंदों से खा तुरंट उस बच्和ी के लिए हेल्फ करिए ताकि उस बच्和ी को ज़्यादा स्जड़ा है वहलता हो सके तो मेरी प्रयास मेरी टीम ऽुरू दिन श्रू दिन से लगी हुई है कि सारी फांडेशन के तरब से जो भी मदद हो रहा है लेकि मैं फिर से एक बर कह रहा हूँ अपने कमपनी मालिकों से जिनके पास मेरा गाना जाता है आप मुझे पैसा दिजीए मत दिजीए लेकि पिलीज उस बच्चे का मदद जितना हो सके आप एक गाना मेरे तरफ से लिजी फिरी बट उपैसे उस बच्चे के लिए करिए ताकि उस बच्चे का ज़्यादा से ज़्यादा मदद हो सके हमारा तो दस मिलट का मेहनत है लेकि मुझे लगता है कि उसकी जीवन बहुत बड़े हैं तो और मीडिया पर भारे जितने इसे मोहीम को आगे बढ़ा रहे हैं मैं उनसे भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप जितना से जितना हो सके उस बच्चे के मदद के लिए आप अपने इस जगरुपता को जारी रखिए और ताकि लोगों तक इस चीजे पहुँच जाए और कुछ मदद हो सके सबसके हाथ और हम सबकाता ही तो बनता है हम इतने सारी लोग हैं और हम चाहें तो क्या एक बच्चा नहीं बच सकता है एक एक रुपय दान अगर पूरी बिहार करेगी तो साइद उस बच्चे के जीवन के लिए बहुत हो जाएगा तो मैं चाहता हूँ कि पुरे बिहार यह नहीं जहां भी लोग एउपी बिहार धरखंड मैं जहां भी मेरे अपने संपर के लोग हैं जो कपेबल हैं, जो कपेबल नहीं भी है जो सौर रुप्य का ही छमता है उनकी मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करर रहा हूँ चाचा होने के नाते मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि हमसे जो हो सक्राय मैं कर रहा हूँ आप थोड़ा थोड़ा करके सब लोग अगर करियेगा तो साथ उस बच्चे का जीवन बन जाएगा तो प्लेज आप सब से रिक्वेस्ट है कि उस बच्चे के जीवन के लिए मेरे जोली में भीख डाल दीजिया उस बच्चे के रूप में उस बच्चे को देखने के बाद लगता है कि वो कितना खिल खिलाता चेहरा है उसका उस बच्चे को हमा जीवन देखना चाहते हैं हम जब तक जीएं वो बच्चा हमारे बीच में रहे हम ना भी जीएं तब तक वो बच्चा हमारे बिहार का एक नागरिक बनके आपका बेटा बनके और आप सब के गोद में खेले तो प्लेज सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लेज आप सब और मेडिया परभारी से फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हू कि आप लोग प्लेज इस मोहिम को ज्यादा से ज्यादा फैलाईए ताकि उस बच्चे का मंदत हो सके कलकार बंधू को फिर से अधन्यवाद दे रहा हूं कि आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं इसाही करने की जरूरत है हम सब को कि जो हमें बनाया है उसके बीच में हमें जाकर उसका हेल्फ करना चाहिए यह एक बीमारी की बात नहीं है जिस भी जो भी प्रॉब्लम में हो हमारे बिहार का नागरिक या यूपी का नागरिक या हमारे भासा का नागरिक चाहे हो जिस देश में रहता हो, जिस परदेश में रहता हो हमें उसकी मदद करनी चाहिए और ये बहुत अच्छा लगा और खेसारी फॉन्डेशन को भी मैं दिल से धन्निवाद देता हूं जो मेरे से जुड़े हुए हैं कि सारी फंडिशन से जुड़े हुए हैं कि आप लोग सुरू दिन से बहुत ज़्यादा मेहनद कर रहे हैं इस बच्चे के लिए और करने की जरूरत है इस मोहिम को छोड़िये मत इस मोहिम को चलाते रहे हैं इस मोहिम को और आगे तक लेके जाएए तकि जादा से जादा उस बच्चे का मदद हो सके मैं आज लाइब में किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ तो प्लेज आप दुखी मत होएगा क्योंकि मैं किसी और माध्यम के लिए लाइब आया हूँ और किसे दिन हम लोग खुशी मूड साएंगे तो आप सबको बिलकुल आप सबका नाम लोगा आप सबको प्यार करोंगा आप सबका प्यार तो हमेशा मुझे मिलता है तो मैं अकि सारी फॉंडेशन को दिल से धन्यवाद भी देना चाहता हूँ कि कि सारी नाम जरूर है लेकिस फॉंडेशन में बहुत सारे लोग जुड़े हूँ जो कि सुरूर डे से इस कारे को कर रहे है तो आप लोग बधाई के पात रहे हैं और जो भी फॉंडेशन है मैं सब को कहना चाहता हूँ कि आप लोग भी प्लेश इस बच्चे के हिल्प के लिए जो कर सकते हैं प्लेश करिए लव इ आउल थैंक्यो मेडिया परभारी को दिल से थैंक्यो कि आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया उस बच्चे के लिए और कर भी रहे है और अभी करने की जरूरत है जब तक वो सोलकड़ नहीं हो जाता है उस बच्चे को हम वो इंजेक्शन नहीं दिला देते है तब तक हम चैन से नहीं वैठेंगे और इस सब का देतो है प्लेश आप लोग उस बच्चे के लिए जो हो सकता है करिए और कंपनी मालिक हमारे जितने भी है प्लेश आप सब लोग जो हो सकता है उस बच्चे के लिए करिए